नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। भारत और Pakistan के बीच एक बार फिर तनाव बढ़ रहा है। बातें फिर युद्ध की की जाने लगी हैं। क्या होगा इस सब का परिणाम, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं न्यूज़ क्लिक के एडिटर इन चीफ प्रबीर पुरकायस्थ जी। प्रबीर जी, Pakistan के प्रधानमंत्री Imran Khan ने अभी अल जजीरा को दिए ताज़ा इंटरव्यू में एक बार फिर युद्ध की बातें की हैं। तो बार बार युद्ध की बातें, युद्ध की धमकी और परमाणु युद्ध की धमकी, इस सब का हासिल क्या है और क्या मुश्किल है इस समय इमरान के सामने जो वो बार बार इस तरह की बात कर रहे हैं?
देखिए, Kashmir पे हमने जो किया है तो इस पे दो, इसका दो पहलू है। एक तो है हमने कहा कि Pakistan की जो सरकार है वो इसकी जिम्मेदार है, हम Kashmir पे क्या कर रहे हैं, कि सिक्योरिटीज जो अभी Lockdown है इसलिए है क्योंकि Pakistan की धमकियां हैं, Pakistan ऐसे कार्रवाई कर रहे हैं इसके लिए। तो एक हिसाब से आप कह सकते हैं एक हॉस्टेज टेकिंग मोड पे हम चले गए हैं, जिसे good of, for the good of Kashmiri people, Kashmiri लोगों के भला के लिए Pakistan को चुप हो जाना चाहिए। तो ये तो Pakistan की अंदरूनी माहौल अगर आप देखें तो इस पे इमरान पे ये प्रेशर है कि ये आपने अगर इसको एक्सेप्ट कर लिया कि Kashmir सिर्फ हिंदुस्तान की अंदरूनी मामला है, तो Pakistan के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो पिछले 60 साल 70 साल से जो वो उनकी पोजीशंस रही, Pakistan के अंदर जो Pakistan सरकार की पोजीशन Kashmir को लेकर रही है, वो सब जो है गंवा दी जाएगी। तो इसीलिए इमरान के पर यही पोजीशन है। तो ये जंग की जो आप कह रहे हैं कि परिस्थिति वापस आ रही है या बढ़ रही है, हकीकत तो ये है Kashmir की जो एक कदम हमने उठाया है इसका कोई अंतर्राष्ट्रीय असर नहीं पड़ेगा, यह हमें नहीं सोचना चाहिए। सही बात तो यह है कि Kashmir अंतर्राष्ट्रीय मसला बहुत साल से रहा है, इस पर सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशंस है और इसको एक तरफा कार्रवाई से हम इस बात को ख़त्म नहीं कर पाएंगे। और Pakistan की मुश्किल ये है कि इस वक्त अमेरिका चीन के बीच में तनाव है, रूस अमेरिका के बीच में तनाव है, ईरान अमेरिका के बीच में तनाव है। इन तनावों से जो घेरे हैं इस वक्त, हिंदुस्तान और Pakistan उनके लिए इतनी अहमियत नहीं रख रही है। उनको लगता है कि दोनों न्यूक्लियर पावर्स हैं और जंग नहीं करेंगे, गर्मा गर्मी रहेगा पर जंग नहीं होगा। तो इस दृष्टिकोण से भी ये किस पे कोई हा, उस पर हाथ डालना नहीं चाहता। चीन का इस पे एक स्टेक है। चीन का स्टेक इसलिए है कि उसका एक तो बॉर्डर में भी अक्साई चीन का बॉर्डर लेके भी एक विवाद है, तो और उस पर क्योंकि Pakistan इनके साथ एक समझौता कर चुके हैं एक ऐसे इलाके के लेके जिस पर इंडिया का भी दावा है कि वो उनका इलाका है।
जी।
तो एक तो ये, इसलिए चीन भी एक पार्टी हो जाता है इस झगड़े में। और दूसरी बात, इस वक्त उनकी जो Economic Corridor की प्लान है जिसके तहत वो समुंदर तक पहुंच पाएंगे इसके Pakistan के थ्रू देखते हुए, तो इसको देखते हुए उनको इनका चीन का एक बहुत बड़ा स्टेक Pakistan में इकोनॉमिकली है, क्योंकि ये आपका पूरा चीन का एक क्या कह सकते हैं, एक इस Economic Corridor पे इसका एक बहुत बड़ा महत्व ये है कि उसमें इंपोर्ट एक्सपोर्ट वहाँ से कर सकते, ख़ास तौर से ईरान का तेल वहाँ से वो पोर्ट से Pakistan के ज़रिए वो चीन में ले जा सकते हैं ताकि मलाक्का स्ट्रेट्स घूम के उनको जाना ना पड़े। तो इसको देखते हुए चीन का भी इसमें Pakistan के साथ देना Kashmir को लेके कम से कम मौखिक रूप में ये तो बनता है इस वजह से। तो मेरे ख्याल से ये अंतर्राष्ट्रीयकरण Pakistan नहीं कर पाएंगे, लोग इसके बारे में मौखिक बातचीत करेंगे, इस सिक्योरिटी काउंसिल में आएगा तो ये बात करेंगे, पर इसके आगे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा।
नहीं, मैं पहले यहाँ साफ कर लूँ, आपने जैसे कहा अंतर्राष्ट्रीय मसला ये रहा है, तो अंतर्राष्ट्रीय मसला यानी अंतर्राष्ट्रीय ये विचार रहा है कि ये द्विपक्षीय मसला है भारत और Pakistan के बीच।
नहीं, ये आप देखिए दोनों चीज़ है, इन्हों के दो पक्ष इस पर बैठ कर इसको सलाह कर सुलह कर ले, एक बात ये रही है, पर सिक्योरिटी काउंसिल पे इस पर रेजोल्यूशंस भी रही है।
जी। जी। जी।
तो इसको ये कहना कि अंतर्राष्ट्रीय विचार ये रहा है सिर्फ द्विपाक्षिक इशू है, ये सही नहीं है। कम से कम ट्राइपार्टाइट तो है ही, क्योंकि चीन इस पे एक कहें, क्योंकि हमने भी कहा है कि Kashmir का एक हिस्सा Pakistan ने चीन को दे दिया, तो हमने उस तरह चीन को भी तो एक पार्टी बना लिया है हिसाब से।
जी। नहीं तो फिर जैसे मतलब Pakistan ये चाह रहा है आपके जो वो कि वो उसका अंतर्राष्ट्रीयकरण उस तरह से करे, लोग बात करें सारे देश और संयुक्त राष्ट्र संघ, वो उसमें कामयाब नहीं हो पा रहा है। क्यों? क्योंकि ये सब मसाइल चल रहे हैं इस समय, इसलिए उसे उस तरह का समर्थन नहीं मिल पा रहा। इसलिए भी थोड़ा सा परेशानी Pakistan की ज़्यादा है कि वो ज़्यादा बयान इसमें दे रहे हैं।
बिल्कुल, क्योंकि जब उनको बाहरी समर्थन नहीं मिल रहा है तब उनको लगता है कि टेम्परेचर अगर यहाँ की बढ़ाई जाए, युद्ध की नौबत आ जाती है, लोगों को लगे, तो शायद इस पे अंतर्राष्ट्रीय हस्तक्षेप होगा।
वो
दूसरी बात यह भी है कि जब यहाँ से ऐसे बयान आते हैं, Pakistan को हमने सही कर दिया, अगले बार तो वो हम POK Pakistan ऑक्यूपाइड Kashmir को वापस लेने के लिए हम हमला करेंगे, यही तो बात चल रही है।
जी। जी, मैं यहीं आ रहा था कि वो तो ये बात कर ही रहे हैं और आ, हमने भी कहा कि अगर बात होगी तो POK पर होगी अब, आ, तो फिर ये जो मामला फंस रहा है, वो कह रहे हैं हम Kashmir पर बात करें, हम कह रहे हैं POK पर, तो किस तरह से चीज़ें होंगी?
तो ये बातें हैं। तो देखिए, कोई बातचीत की नौबत इस वक्त है ही नहीं।
जी।
सवाल है कि सिर्फ जो युद्ध बयान दोनों तरफ से आ रही है, एक कह रहा है कि POK पे बात करेंगे और अगर बात नहीं करेंगे तो हम हमला करके वापस ले लेंगे, ये भी तो बात कही जा रही है।
जी।
और इसके बाद ये भी कही जा रही है कि Pakistan अगर अपना रवैया नहीं बदलाएगा तो Kashmir को हम Lockdown में रखेंगे। तो इन सब चीज़ों को कह के आप भी हवा बिगाड़ बिगाड़ रहे हो, बना रहे हो, बिगाड़ रहे हो।
बना रहे हैं, बिगाड़ रहे हैं। जी।
और दूसरी बात, Pakistan पर दबाव ये है, ये सब कहा जा रहा, कहे जा रहे हैं Kashmir के ये हालात है, Kashmir को वो समझते हैं, Pakistan की जनता समझती है कि Pakistan का हिस्सा है, ठीक है ना, होना चाहिए, हिस्सा है या नहीं होना चाहिए।
हम्म।
तो उसमें प्राइम मिनिस्टर कुछ नहीं कर पा रहा है, ये भी उस पर प्रेशर है। तो मर्दानगी की जो दोनों तरफ से बातचीत, हाँ, मचिज्मो जो है, किसका कितना छप्पन है, अट्ठावन इंच है, साठ इंच है, ये कंपटीशन दोनों तरफ से होगा।
जी, माचो मैन, हाँ बिल्कुल, छप्पन इंच छाती जो है। जी।
तो युद्ध की आवाज़ तो दोनों तरफ से होगी। और ये नहीं समझना चाहिए एक तरफ से होगा और दूसरी तरफ से कुछ नहीं होगा, क्योंकि इसका मतलब है कि वो तो तब अपना घुटने टेक दिए हैं। पब्लिकली ये तो कोई देश मानेगा ही नहीं।
मतलब दोनों तरफ लोकल वैसे दबाव है अपनी अपनी आर्थिक स्थितियों का भी, क्योंकि हमारे यहाँ भी एक इकोनॉमिक स्लो डाउन आप देख ही रहे हैं लगातार, एक मंदी की आहट, Pakistan के बारे में भी इस तरह की खबरें आती रहीं। तो जब जब दोनों की स्थितियाँ खराब होंगी तो हम क्या तो युद्ध की तरफ बढ़ेंगे?
खैर, ये तो दोनों देशों के नेतृत्व क्या करता है इस पर तो कोई बताना मुश्किल ही है। पर हमारे यहाँ पर चुनाव के पहले से शुरू हुआ है कि अंदरूनी मसला को विदेशीकरण कर देना, ये कहना कि इंडियन नेशनलिज्म को इस तरह से हमको बनाना है क्योंकि ये Pakistan को वश में करना है।
जी।
तो Pakistan का विरोध में जो बातें कही जा रही थी वो तो अंदरूनी एक सर्जिकल स्ट्राइक भी थी। तो इसीलिए इंटरनेशनल, क्या कहते हैं, इंटरनेशनलाइजेशन जो बात है, हम भी इसकी पहले कर चुके हैं।
वहीं से शुरू हो जाता है।
कर अब मैं शुरू शब्द इस्तेमाल नहीं इसलिए नहीं कहूँ कहूँ करूँगा कि कौन पहले किया कौन बाद में किया, ये बहस तो चलती रहेगी आखिर तक।
जी। जी हाँ, कि कौन पहले, हाँ, और कौन बाद में। जी।
सवाल यह है कि कहीं ना कहीं शांति की बात क्या हो रही है? नहीं। दोनों तरफ से युद्ध की बात हो रही है, हाँ। क्या एक दूसरे को फीड कर रही है इस तरह के बातें, ये भी सही है। तो इस पे शांति की बात हमारी तरफ से करना इसीलिए चाहिए कि दोनों देशों आणविक अस्त्र से, न्यूक्लियर वेपन से लेस है। तो इस पे एक अगर इस तरह से कोई युद्ध शुरू होता है, कहाँ ख़त्म होगा उसको कोई बता नहीं सकता।
जी, जैसे हमने आपसे पहले भी बात की थी एनएफयू पर, तो भारत तो इससे अब हट रहा है, मतलब ये कह रहा है कि हम परिस्थितियों पर ये तय करेंगे, तो फिर कैसे शांति की बात आगे बढ़ेगी?
ये इसलिए खैर, शांति की बात दोनों देश के नेतृत्व न करे, कम से कम दोनों देश की जनता को तो करनी चाहिए। मैं समझता हूँ वही सब।
जी, उसके, उसका वही मैं वहीं पर आना चाहता था कि नेतृत्व तो लगातार एक लंबे समय से युद्धोन्माद वो जगा रहा है अपने अपने खित्ते में, अपने अपने इलाकों में। पर ये जनता अब क्या, वहाँ का लेखक, यहाँ का लेखक, बुद्धिजीवी जो एक अवाम है, अब वो क्या क्या करे? अगर मान लीजिए दोनों नेतृत्व या आमादा हो जाते हैं युद्ध पर, और इमरान एक तरफ ये भी कह रहे हैं इंटरव्यू में, मैं युद्ध का विरोधी हूँ, मैं शांति प्रेमी हूँ, दूसरी तरफ वो ये भी बता रहे हैं कि अगर हम परंपरागत युद्ध लड़ते हैं तो शायद Pakistan उसमें हार जाए, और जब हारने लगेगा तो फिर उसकी, तो ये सब तो बहुत खतरनाक संकेत हैं। और हमारी तरफ भी ईंट का जवाब पत्थर से देने वाली जो नीति अब कही जा रही है और एक से बढ़कर एक, तो फिर जाएंगे कहाँ और इसमें क्या रोल होगा आवाम का?
देखिए, अगर एक्चुअल War होता है, कन्वेंशनल War होता है, तो दुनिया इसके इस पे इंटरवीन करेगी। ये तो आ, सवाल तो वहाँ ये सबके सामने हो जाएगी कि इसका अंत कहाँ होगा।
जी।
दूसरी बात, Pakistan कन्वेंशनल War में कमज़ोर है तो पहले से जानते हैं कि हिंदुस्तान, इंडिया उससे काफ़ी बड़ा देश है, तो आर्थिक ताकत देखे, सामरिक शक्ति देखे, सब तरह की शक्ति देखे, तो ये तो मान के चलना है Pakistan छोटा देश है, पर कन्वेंशनल War लंबा नहीं चल सकता दोनों देशों के बीच में।
बेशक।
तो मैं नहीं समझता हूँ कि कन्वेंशनल War के वजह से न्यूक्लियर वेपन्स के इस्तेमाल होगा, पर अगर ऐसे कन्वेंशनल वेपन्स की कन्वेंशनल War होता है, कहाँ रुकेगी ये किसी को बताना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि एक कोई आपके पास ऊपर से आपके दिख रहा है कि एक मिसाइल आ रहा था, उसके नोज में न्यूक्लियर वेपन्स है या सिर्फ एक्सप्लोसिव्स है, किसको मालूम होगा। तो इस पे पलटा हमला के नाम पे क्या पहला कौन दागेगा न्यूक्लियर वेपन्स, वो ही नहीं मालूम।
आपने पहले भी इस बात खतरे की तरफ बताया कि हमारे और उनके बीच जो दूरी है, हमें इतना कम समय है उस पर रिएक्ट करने का और समझने का।
तीन से पाँच मिनट, लाहौर से आएगा दिल्ली तक शायद तीन तीन मिनट या चार मिनट लगता है, ठीक है ना।
जी।
तो ये हमारे पास टाइम है, रिएक्शन टाइम ये है। इसीलिए न्यूक्लियर वेपन्स के लेस जो सरकारें हैं, देश हैं, उनको एक कन्वेंशनल War की बात सोचनी नहीं चाहिए, क्योंकि ये उस पर लगाम पाना बड़ा मुश्किल है। और बाय एक्सीडेंट, ऐसा नहीं कि आप सोच के करते, बाय एक्सीडेंट भी आप Nuclear War कर सकते हो, ये सोच के कि शायद वो हमला पहले कर रहा है।
जी।
और क्योंकि अब नो फर्स्ट यूज के हम विड्रॉ करने का मोड में है, तो Pakistan का भी ये विश्वास नहीं होगा कि क्या आ रहा है। तो इस स्थिति में कोई भी शांतिपूर्ण तरीके से अगर हम इन चीज़ों को सुलह न करेंगे तो खतरा सिर्फ युद्ध के नहीं, परमाणु युद्ध का भी है। और यही मेरे लिए लगता है कि हमारे सबके लिए एक चेतावनी है कि ऐसे बातचीत ना करें और शांति की बात करने के लिए दोनों देशों को नेतृत्व को कहे।
जी।
पर युद्ध उन्माद में
तो वही अब ये जन दबाव कैसे बनेगा, इस बारे में कुछ रोड मैप, कुछ एक आपका विचार है कि सिविल सोसाइटी या बौद्धिक या जो और लेफ्ट या अदर जो वैसी फोर्सेस हैं वो क्या भूमिका निभा सकती हैं?
देखिए, सबको इसके बारे में आवाज़ तो उठानी चाहिए, राजनीतिक दलों को भी आवाज़ उठानी चाहिए। नेशनलिस्ट उन्माद जो क्रिएट करने की, बनाने की, जो वातावरण बनाने की कोशिश है, उसका विरोध करना चाहिए। हो सकता इस वक्त अनपॉपुलर हो, पर अनपॉपुलर बात अगर नहीं करेंगे तब आप स्रोत के साथ अगर जाएंगे तो प्रवाह के साथ साथ आप बह भी जाएंगे। तो इसीलिए मेरे ख्याल से इसके बारे में बोलना सबकी जिम्मेदारी है और राजनीतिक पार्टियों की भी इसकी जिम्मेदारी।
तो अब बात को हम यहीं विराम देते हैं। दोस्तों, इतिहास गवाह है कि जब जब कुर्सियों को खतरा हुआ है तब तब सरहदों पर तनाव बढ़ा है। मौज रामपुरी ने एक बड़ा खूबसूरत शेर कहा था कि जंग में कत्ल सिपाही होंगे और सुरखरू ज़िल्ले इलाही होंगे। तो कत्ल सिपाही होता है, अवाम होता है, और फ़ायदा उसका शासक को मिलता है, ज़िल्ले इलाही को मिलता है। तो हमें और आपको बेदार रहना है और अपने अपने स्तर पर इस बात को आगे कहना है कि हमें युद्ध नहीं, शांति चाहिए। शुक्रिया।